Good morning class ninth Hindi medium. आज मैं आपको परमाणु की संरचना के लिए जो मॉडल दिए गए हैं उनके बारे में पढ़ाऊँगी। आपको फ़र्स्ट पहले वाले चैप्टर में बताया था कि डॉल्टन ने परमाणु सिद्धांत दिया था। फिर उसके बाद आपको इंट्रो में बताया था कि परमाणु टूट नहीं सकता, लेकिन इसके अंदर आपके दो चार्ज पार्टिकल मिले, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, जो इस बात को बताते हैं कि आपका डॉल्टन के द्वारा दी गई परमाणु संरचना गलत है। तो अब उसके लिए कई वैज्ञानिकों ने मॉडल दिए, जिसमें सबसे पहले मॉडल है टॉमसन, जे जे थॉमसन का मॉडल है। हिंदी में आपके इसमें टॉमसन लिखा है, जैसे थॉमसन है। थॉमसन ने परमाणु की संरचना में एक मॉडल दिया और अपने मॉडल को किसका से साथ कंपैरिजन करा, क्रिसमस केक, क्रिसमस केक की तरह। क्रिसमस केक आप लोगों ने सबने खाया हुआ है, आप सब जानते हो केक होता है और उसमें चेरी एम्बेडेड होती है। अकॉर्डिंग टू थॉमसन परमाणु एक धनावेशित गोला है, मतलब atom आपके कैसे हैं, पॉजिटिव स्फीयर है, जिसमें इलेक्ट्रॉन उसमें लगे, इसमें इलेक्ट्रॉन कैसे गिरे पड़े हैं, जैसे क्रिसमस के केक में मेवे। फिर उन्होंने एक उदाहरण ऐसा दिया, तरबूज का उदाहरण, जिसमें तरबूज में जो आपका रेड पार्ट होता है जिसको आप खाते हो, वो आपका धनावेश हो गया और उसमें आपका जो बिखरे रहते हैं सीड्स, वो आपके इलेक्ट्रॉन हो गए। तो इस तरह आपके जे जे थॉमसन ने आपको बताया। ये आपका स्फेयर हो गया, ठीक है, परमाणु का, और इसका जो पूरा ये कलर्ड पार्ट है वो उसका पॉजिटिव चार्ज हो गया, और जो इसमें दिख रहे हैं वो नेगेटिव हो गए, और जो इलेक्ट्रॉन कहलाए। अब इन्होंने अपनी बात बता दी। इनकी बात के बाद इन्होंने कहा परमाणु धनावेशित गोला है और इलेक्ट्रॉन उसमें धसे हुए हैं। ऋणात्मक और धनात्मक आवेश के कारण ये परमाणु कैसा हो गया, उदासीन, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव के कारण क्या हो गया, उदासीन। अब बात यह आई कि टॉमसन ने मॉडल के परमाणु के उदासीन होने की व्याख्या तो हो गई कि थॉमसन ने जो दिया है आपका atom का परमाणु का संरचना वो कैसी है, उदासीन। किंतु दूसरे वैज्ञानिकों ने प्रयोगों में परमाणु के इस मॉडल के द्वारा समझाया नहीं जा सका, जैसा कि हम देखेंगे। मतलब जब तेजे थॉमसन ने कह दिया कि भाई ये उदासीन है, लेकिन दूसरे साइंटिस्ट इस बात को बता नहीं पाए कि क्या हाँ सही है, इसीलिए जे जे थॉमसन के मॉडल को वहीं रिजेक्ट करके नेक्स्ट मॉडल के बारे में अध्ययन किया गया, वो आप नेक्स्ट में पढ़ेंगे।